Hello everyone, welcome to English for All. आज हम पढ़ने जा रहे हैं the burial of the dead. The burial of the dead the waste land poem के पांच पार्ट्स में से सबसे पहला पार्ट है। दोस्तों, the waste land पर मैंने कंप्लीट डिटेल वीडियो बना रखी है जिसमें the waste land की सभी इम्पॉर्टेंट बातें मैंने आपको बताई हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो सबसे पहले आप उस वीडियो को देख लो, उसमें बहुत सारी इंपॉर्टेंट बातें आपको बताई गई हैं। उसके बाद ही आप इस वीडियो को देखना। पहली वाली वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा और उसको आप स्किप नहीं कर सकते। तो चलिए आज के पोएम को शुरू करते हैं, the burial of the dead. Title पढ़कर ही आपको लग रहा होगा कि ये section full of negative thoughts और सैडनेस से भरा हुआ है। पोएम की शुरुआत की लाइन है April is the cruellest month. First line में ही ts eliot ने बता दिया कि April पूरे साल का सबसे बेकार महीना होता है। लेकिन दोस्तों ये बात सच नहीं है। April महीने में स्प्रिंग सीज़न शुरू होता है, हर जगह ग्रीनरी होती है। April को बहुत अच्छा मंथ माना जाता है, पूरे साल का सबसे अच्छा महीना माना जाता है April को, क्योंकि सर्दियों की जो सर्द हवाएं होती हैं वो April में थम जाती हैं। मैं आपको बता दूं, जॉफ्री चौसर की जो पोएम थी कैंटरबरी टेल्स, कैंटरबरी टेल्स की शुरुआत भी April महीने से होती है। लेकिन फ़र्क इतना है कि जॉफ्री चौसर कैंटरबरी टेल्स में April महीने की तारीफ़ें करते हैं और T S Eliot the burial of the dead में April की बुराई कर रहे हैं, उसे बुरा महीना बता रहे हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि ts eliot ने April की बुराई क्यों करी है। दोस्तों, April को साल का सबसे अच्छा महीना माना जाता है, जैसा मैंने आपको बताया। इसमें मौसम बहुत अच्छा होता है और ग्रीनरी होती है हर जगह। लेकिन हम लोग इस मॉडर्न ज़माने में इतने खोखले हो चुके हैं कि ये खूबसूरतियाँ हमें दिखाई ही नहीं देती। यहाँ पर ts eliot ने दो वर्ड्स का यूज़ किया है, मेमोरी और डिज़ायर। मेमोरी का मतलब है जो अच्छा वक्त गुज़र गया। जैसे हम लोग कहते रहते हैं कि पुराना ज़माना कितना अच्छा था, कितने अच्छे लोग हुआ करते थे, अपनी पुराने ज़माने को याद करते हैं, सिंप्लिसिटी को याद करते हैं। तो मेमोरी का मतलब है जो अच्छा वक्त गुज़र गया, जो पास्ट है। और डिज़ायर का मतलब यहाँ पर है फ्यूचर से, जो हमारे अंदर एक चाहत है कि वो जो वक्त हमने गुजारा है वो दोबारा से आए, जो अच्छे लम्हे हमने बिताए हैं वो अच्छे लम्हे दोबारा से आएँ। तो मेमोरी का मतलब जो अच्छा वक्त हमने गुजार दिया और डिज़ायर का मतलब है अच्छे वक्त को दोबारा जीना। हम लोग रोज़ कोशिश कर रहे हैं कि अपनी ज़िंदगी को किसी तरह बेहतर बनाएं, अच्छे वक्त को दोबारा से लेकर आएं। हम लोग रोज़ मेहनत कर रहे हैं अपने फ्यूचर को बेहतर बनाने की, लेकिन यहाँ पर हम लोग प्रेजेंट को भूल गए, या तो पास्ट में है या फिर फ्यूचर में है।
प्रेजेंट का हम लोगों को कुछ भी नहीं पता और इंसान इन दोनों थॉट्स में ही उलझ कर रह गया है, उसे पता ही नहीं कि प्रेजेंट में क्या चल रहा है। इसके बाद T.S. Eliot कहते हैं कि विंटर सीज़न अच्छा है। यहाँ पर T.S. Eliot विंटर की तारीफ़ करते हैं, बोलते हैं विंटर सीज़न अच्छा है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि यूरोपियन कंट्रीज़ बहुत ही ज़्यादा सर्द होती हैं, बहुत सर्दियाँ होती हैं वहाँ पर, और वो लोग विंटर को अच्छा नहीं मानते, सबसे बेकार सीज़न मानते हैं विंटर को। वहाँ पर समर्स को अच्छा माना जाता है। लेकिन यहाँ पर उल्टा हो रहा है। T.S. Eliot कह रहे हैं कि अप्रैल महीना बुरा है, जब समर्स आते हैं वो बुरा है, और आगे कहते हैं कि विंटर अच्छा है। T.S. Eliot कहते हैं कि विंटर महीना इसलिए अच्छा है क्योंकि हमारी जो बॉडी है वो नम्ब हो जाती है। नम्ब यानी सुन पड़ जाना। विंटर महीने में हमारी बॉडी सुन पड़ जाती है और जब हमारी बॉडी सुन हो जाती है तो फिर हमें अपने दर्द का, अपनी पीड़ा का एहसास कम होने लगता है। जैसे डॉक्टर सर्जरी करने से पहले उस एक एरिया को सुन कर देता है, नम कर देता है ताकि आपको दर्द ना हो। इसी तरह T.S. Eliot कहते हैं कि विंटर में हमारी बॉडी नम हो जाती है और हमें हमारे दर्द का एहसास कम होने लगता है, इसलिए विंटर सीज़न ज़्यादा अच्छा है। अब इन लाइंस के बाद अचानक से स्पीकर चेंज हो जाता है और मैरी नाम की एक लड़की बात कर रही होती है। यहाँ पर जो स्पीकर है वो मैरी नाम की एक लड़की है। देखो यहाँ पर लिखा हुआ है समर सरप्राइज्ड अस। यहाँ पर अगर आप टेंस देखोगे तो ये पास्ट टेंस की बात हो रही है और पास्ट टेंस में ये सेंटेंस लिखा हुआ है, इसका मतलब ये है कि जो स्पीकर है वो अपनी कोई पुरानी याद को शेयर कर रहा है, पुरानी याद को बता रहा है, अपनी मेमोरी को शेयर कर रहा है। और ये मेमोरी है वर्ल्ड वॉर फर्स्ट से पहले की। वर्ल्ड वॉर फर्स्ट से पहले जब दुनिया बहुत अच्छी हुआ करती थी, जब लोग शरीफ हुआ करते थे, सिंप्लिसिटी थी लोगों में, स्पिरिचुअलिटी थी, तब की ये मेमोरी शेयर कर रही है स्पीकर। और स्पीकर का नाम मैंने आपको बताया मैरी। स्पीकर कहती है कि बारिश होने लगती है, हम एक कॉलोनेड में जाकर रुकते हैं और फिर हॉफ गार्डन में जाकर कॉफ़ी पीते हैं और आपस में बातें करने लगते हैं। यहाँ पर एक बहुत अच्छा सीन क्रिएट करने की कोशिश की गई है और बताने की कोशिश की गई है कि लोग कितना खुश हुआ करते थे। इसके बाद की जो लाइन है ब्लैक कलर में, ये जर्मन इंटरप्रिटेशन है। इसकी ट्रांसलेशन है I am not a Russian, I come from Lithuania.
I am a real German. अब देखो, ये कोई तीसरी आवाज़ है, ये कोई तीसरा बंदा आकर बोल रहा है कि मैं रशियन नहीं हूँ, मैं तो जर्मन हूँ। ये एक सेपरेट वॉइस है और सेपरेट लैंग्वेज है। इस इंटरप्रिटेशन के बाद दोबारा से मैरी अपना नरेशन शुरू करती है, अपने नरेशन को कंटिन्यू करती है। मैरी कहती है कि जब हम छोटे थे, जब हम बच्चे थे, तब हम आर्क ड्यूक के घर पर रहते थे। मेरा कज़न एक दिन मुझे बाहर ले गया स्लेट की सवारी कराने के लिए। स्लेट एक गाड़ी होती है जो बर्फ़ में चलती है। मैरी कहती है कि स्लेट से मुझे बहुत डर लग रहा था, लेकिन फिर मेरे कज़न ने मुझसे कहा कि मैरी, मैरी पकड़ो मुझे कस के, और फिर हम दोनों स्लेड में बैठकर नीचे चले गए। वहाँ माउंटेन्स थे और वहाँ पर बिल्कुल फ्री महसूस करते हैं, वहाँ आपको कोई टेंशन नहीं होती। तो यहाँ पर भी आप देखेंगे स्पीकर ने अपनी मेमोरी को शेयर किया है और बताने की कोशिश की है कि वो पास्ट में, पुराने ज़माने में कितना अच्छा महसूस करती थी। लेकिन इसके बाद एक लाइन लिखी हुई है, I read much of the night and go south in the winter. देखो यहाँ पर जो है वो टेंस चेंज हो गया है, यहाँ पर है प्रेजेंट टेंस, और प्रेजेंट टेंस का मतलब है कि स्पीकर अब अपनी प्रेजेंट की बात बता रही है। और इस लाइन से आपको पता लगता है स्पीकर की बेबसी के बारे में, उसके दर्द के बारे में पता लगता है। पहले स्पीकर अपने कज़न के पास जाती थी, उसके साथ मस्ती करती थी, लेकिन अब प्रेजेंट में जब विंटर होता है तो स्पीकर साउथ में चली जाती है। ये दिखाता है कि स्पीकर खुश नहीं है। इसके बाद दोबारा से बात चेंज हो जाती है और एक सवाल पूछा जाता है। एलियट लिखते हैं कि कौन सी ऐसी जड़ें हैं जो इस बंजर ज़मीन यानी waste land में फैलेंगी, और कौन सी शाखाएं हैं जो इस waste land में पनपेंगी। Son of man, son of man का मतलब है जीसस क्राइस्ट। मतलब पोएट जीसस क्राइस्ट को बता रहे हैं, पूछ रहे हैं कि कौन सी ऐसी जड़ें हैं इस बंजर ज़मीन में जो पनपेंगी। पोएट आगे कहता है कि तुम अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते कि ज़िंदगी कितनी बेकार है, टूटी हुई तस्वीरों का एक ढेर है, यहाँ पर कोई हरियाली नहीं है और ये सूखे मरे हुए पेड़ भी आसरा नहीं दे सकते। यहाँ ना तो कोई झिंगूर है, ना कोई जानवर है जिसकी मधुर आवाज़ सुनकर कुछ राहत मिल सके। जानवरों की बात तो छोड़ो, इस waste land में जो पत्थर हैं, जब उन पत्थरों पर पानी बरसता है तब भी आवाज़ नहीं आती।
आगे लिखा हुआ है there is a shadow under this red rock. देखो रेगिस्तान में क्या होता है, कोई पेड़ पौधे नहीं होते वहाँ पर, सिर्फ बड़े बड़े पत्थर होते हैं। तो अगर आपको परछाई में रहना है, धूप से बचना है, आपको आसरा ढूंढना है, तो फिर आप उन बड़े बड़े पत्थरों की जो परछाई होती है उसमें आप आसरा ले सकते हैं। तो पोएट बोलना चाह रहे हैं कि इस बंजर ज़मीन पर जहाँ कोई राहत नहीं है, तुम रेड रॉक के अंदर आ जाओ। मतलब रेड रॉक से यहाँ पर मतलब है कि रिलीजन को अपना लो, स्पिरिचुअलिटी को अपना लो। स्पिरिचुअलिटी ही एक ऐसा रास्ता है जो तुम्हें इस waste land से बचा सकता है। रिलीजन ही तुम्हें इस बंजर ज़मीन पर शेल्टर दे सकता है। आगे की लाइंस में लिखा हुआ है, दो तरह की शेडो होती हैं। एक शेडो होती है जो हमारे पीछे होती है, जब हम सुबह उठते हैं तो सूरज हमारे सामने होता है और हमारी जो शेडो है वो हमारे पीछे बनती है। और दूसरी शेडो होती है शाम में, जब सूरज हमारे पीछे होता है और हमारी शेडो आगे बनती है। तो यहाँ पर जो पीछे वाली शेडो है वो हमारे पास्ट को बताती है और आगे वाली शेडो हमारे फ्यूचर को बताती है। तो हम पास्ट और फ्यूचर इन दोनों के डर के ही बीच में रहते हैं। पोएट कहता है कि ये डर सारी ज़िंदगी हमारे साथ में रहता है। इसके बाद देखो ये चार लाइंस जर्मनी में लिखी हुई हैं और ये चारों line as it is copy की गई हैं रिचर्ड वैगनर के ओपेरा से, ट्रिस्टन एंड आइसोल्ड से। ट्रिस्टन एक बंदा है और वो इंग्लैंड में रहता है और आइसोल्ड एक लड़की है जो आयरलैंड में रहती है। ट्रिस्टन अपनी महबूबा, अपनी लवर की याद में ये लाइंस लिखता है। इसके बाद दोबारा से सीन चेंज हो जाता है। जैसा कि मैंने आपको बताया था फर्स्ट पार्ट में कि इस पोएम में हर चार पांच लाइंस के बाद आपको एक नया सीन देखने को मिलेगा, कोई नया स्पीकर होगा, कोई नई बात होगी। इस बार फिर से स्पीकर कोई लड़की है और वो लड़की अपनी पुरानी यादों को बयां कर रही है। लड़की एक आदमी के बारे में बात कर रही है, लेकिन वो आदमी उस टाइम वहाँ पर मौजूद नहीं है, उस लड़की के साथ नहीं है, और जो लड़की है वो अपनी पुरानी मेमोरी को शेयर कर रही है जो उस लड़के के साथ उसने बिताई थी। लड़की उस आदमी की यादों में अपने आप से बात कर रही है। यहाँ लिखा हुआ है, you gave me hyacinths first a year ago. Hyacinth दोस्तों एक तरह का फूल होता है। तो स्पीकर बोल रही है कि तुमने मुझे एक साल पहले हाइसिंथ दिए थे।
और तुमने मुझे हाइसिंस दिए थे, इस वजह से सभी लोगों ने मेरा नाम हाइसिन रख दिया और मुझे हाइसिन कहकर पुकारने लगे। मुझे याद है जब हम लोग हाइसिन गार्डन में आ रहे थे, बहुत रात हो चुकी थी, तुम्हारी बाहें भरी हुई थीं और तुम्हारे बाल गीले हो चुके थे। अब देखो, यहाँ तक तो बहुत अच्छा सीन क्रिएट हुआ है। स्पीकर अपनी पुरानी यादों को ताज़ा कर रही है, लेकिन इसके बाद की जो लाइंस हैं उन लाइंस में स्पीकर का दर्द बयां हो रहा है। स्पीकर कहती है कि ना तो मैं कुछ बोल सकती थी और ना ही मेरी आंखें कुछ देख सकती थीं। अब स्पीकर क्यों दुखी थी, अचानक से उसे क्या याद आ गया, क्या बात हो गई, यह हमें आगे पता लगेगा। स्पीकर आगे कहती है कि ना तो मैं जी रही थी और ना ही मैं मर चुकी थी। उसकी बॉडी ने रिस्पॉन्स करना छोड़ दिया था, वो मदहोश हो चुकी थी। इतना ज़्यादा उसे दर्द हुआ था, इतनी तकलीफ़ हुई थी कि उसे पता ही नहीं था कि दुनिया में क्या चल रहा है। इतनी तकलीफ़ में स्पीकर इसलिए थी क्योंकि उसका जो लवर था, जिसने स्पीकर को हाइसिन दिए थे, वो स्पीकर को बिना बताए छोड़कर चला गया था साउथ में, और इस वजह से स्पीकर की ये हालत हो गई थी। और वो अपनी पुरानी यादों को याद कर रही है जो हसीन पल उसने अपने लवर के साथ बिताए थे। दोस्तों, अब इसके बाद एक करेक्टर इंट्रोड्यूस होता है, मैडम सुसोस्ट्रिस। ये करेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। मैडम सुसोस्ट्रिस एक क्लेयरवॉयंट है। क्लेयरवॉयंट वो होता है जो आपकी भविष्यवाणी करता है, जो बताता है कि फ्यूचर में क्या होगा। दोस्तों, ये करेक्टर एलियट ने एक नॉवल से लिया है जिसका नाम है क्रोम येलो, और इस नॉवल को लिखा था एल्डोस हक्सले ने। मैडम सोसोस्ट्रिस को कोल्ड है और कोल्ड होने की वजह से हमें पता लगता है कि उनके पास कोई मैजिकल पावर्स नहीं है, वो एक आम औरत है। क्योंकि अगर उसके पास कोई मैजिकल पावर्स होती हैं, अगर वो कोई स्पेशल लेडी होती तो फिर उसको कोल्ड नहीं होता। तो कोल्ड यहाँ पर बता रहा है कि भाई ये कोई आम इंसान ही है, लेकिन फिर भी उसको यूरोप में बहुत समझदार माना जाता है। मैडम सेसोस्ट्रिस यहाँ पर अपने किसी कस्टमर को एड्रेस कर रही हैं और अपने कस्टमर को अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट कार्ड्स दिखा रही हैं। एक कार्ड वो दिखाती हैं जिस पर ड्रॉन्ड फोनेशियन सेलर की फ़ोटो छपी हुई है। ड्रॉन्ड यानी डूबा हुआ, जो डूब के मरा हो, और सेलर कहते हैं नाविक को।
फुनेशियन दोस्तों, फुनेशियन जो सेलर है, ये एक ग्रुप था, सेलर्स का एक ग्रुप था जो थाउजेंड बीसी के आसपास पानी में डूबकर मर गया था। और इसके बाद की जो लाइन लिखी हुई है ब्रैकेट में, ये वाली लाइन ली गई है शेक्सपियर के द्वारा लिखे गए एक ड्रामा से जिसका नाम है द टेम्पेस्ट। इस लाइन का मतलब ये है, डूबने के बाद आई बॉल जो होती है, जो हमारी आंखें होती हैं, वो मोती बन जाती हैं। फुनेशियन सेलर के बाद मैडम सेसोस्ट्रिस एक और कार्ड निकालती हैं। इस बार वो कार्ड निकालती हैं बेलाडोना का। बेलाडोना को the lady of the rocks और the lady of the situations भी कहा गया है। इसी तरह और भी कार्ड्स हैं जैसे man with three staves, the wheel, one eyed merchant. इसके बाद एक कार्ड ऐसा भी है जो मैडम सेसोस्ट्रिस नहीं देख सकती, वो कार्ड ब्लैंक है। उस कार्ड पर कुछ ऐसा बना हुआ है जो मैडम सेसोस्ट्रिस के लिए फॉरबिडन है। और इसके बाद लास्ट कार्ड है हैंग्ड मैन का। हैंग्ड मैन यहाँ पर जीसस क्राइस्ट को कहा गया है और जीसस क्राइस्ट वाला कार्ड मैडम सेसोस्ट्रिस को नहीं मिल रहा। I do not find the hanged man, उन्हें वो कार्ड नहीं मिल रहा। और ये सारे कार्ड्स मैडम सेसोस्ट्रिस अपने कस्टमर को दिखा रही हैं। और लास्ट में लिखा हुआ है फियर Death by Water. यहाँ पर दोस्तों ts eliot आपको एक हिंट दे रहे हैं, आपको एक टेस्ट दे रहे हैं फोर्थ सेक्शन का। फोर्थ सेक्शन का नाम है death by water. Here T S Eliot is giving us a taste of what we will see in the section four of the waste land. अब दोस्तों कार्ड की बातें ख़त्म हो गई हैं। मैडम सेसोस्ट्रिस कहती हैं कि मैं रोज़ लोगों को देखती हूँ, एक ही चीज़ लोग बार बार करते हैं, रोज़ रोज़ एक ही काम करते हैं। ऐसा लगता है कि ये लोग रोबोट हैं, रोबोट बन चुके हैं। उन्हें ये काम डेली दे दिया जाता है और वो रोबोट की तरह उस काम को करते हैं। यहाँ पर दोस्तों मॉडर्न सोसाइटी को क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है। हम लोग रोबोट की तरह सुबह उठते हैं, ऑफिस जाते हैं और रात में आकर सो जाते हैं। इसके बाद मैडम सेसोस्ट्रिस अपने कस्टमर से कहती हैं कि अगर आपको मिसेस इक्विटाइन मिले तो उनसे कहना कि उनका जो हॉरोस्कोप है वो मैंने तैयार कर लिया है और मैं ख़ुद लेकर आऊँगी, क्योंकि आजकल का ज़माना बहुत ख़राब है और हम किसी पर भरोसा नहीं कर सकते। मैं उनका हॉरोस्कोप किसी और को नहीं दे सकती, मैं उनका हॉरोस्कोप ख़ुद लेकर आऊँगी और उन्हें दूँगी। अगर आपको मिसेस इक्विटाइन मिलें तो उनसे कह दीजिएगा। जैसा कि मैंने आपको बताया, यहाँ पर मॉडर्न सोसाइटी को क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है। मैडम सिसोस्ट्रिस कह रही हैं कि इस ज़माने में हम किसी पर भरोसा नहीं कर सकते, जो काम है वो मैं ख़ुद करूँगी। अनक्लियर सिटी, नकली शहर या फिर पॉल्यूटेड सिटी, यहाँ पर पॉल्यूटेड सिटी कहा गया है लंदन को। अब क्यों कहा गया है लंदन को, ये आगे के लाइंस में बताया गया है। लंदन शहर में गंदगी है, पॉल्यूशन है। लोग लंदन में रोज़ ब्रिज के ऊपर से, पुल के ऊपर से होते हुए गुज़रते हैं और उन ब्रिज पर चलते हुए लोगों को देखकर ऐसा लगता है कि ना तो ये लोग ज़िंदा हैं और ना ही मरे हुए हैं। ये अधमरे लोग बस चले जा रहे हैं, चले जा रहे हैं। इनके दिलों में बेबसी है। नज़रें झुकाए हुए, आहें भरते हुए ये लोग चले जा रहे हैं, चले जा रहे हैं। किंग विलियम स्ट्रीट से गुज़रते हुए ये लोग चले जा रहे हैं, चले जा रहे हैं। वहीं पास में एक चर्च भी है और उस चर्च पर एक घंटा लगा हुआ है। जब उस घंटे में नौ बजते हैं तो इन लोगों की जान निकल जाती है, क्योंकि नौ बजे ऑफिस शुरू हो जाता है और इन्हें रोबोट की तरह काम करना पड़ता है। नौ बजे की जो आवाज़ है वो इनके कानों को बहुत चुभती है। इसके बाद स्पीकर कहता है कि इतने सारे लोगों की भीड़ में मैंने एक शख्स को देखा और आवाज़ लगाई, स्टेटसन। और उस शख्स को, स्टेटसन को मैं जानता था। मैंने उसे आवाज़ लगाकर रोका। स्पीकर स्टेटसन से पूछता है कि तुम वही हो ना जो मेरे साथ जहाज़ में थे? जब हम माइले शहर में थे तब हम जहाज़ में थे, तुम वही हो ना, वही स्टेटसन हो ना जो मेरे साथ जहाज़ में था। माइले एक जगह का नाम है और युद्ध के दौरान, वॉर के दौरान स्टेटसन स्पीकर के साथ में था। स्पीकर स्टेटसन से पूछता है कि क्या तुमने लाशों को दफना दिया? क्या तुमने अपने गार्डन में लाशों को दफना दिया? अच्छा, मज़े की बात यह है कि यहाँ पर स्पीकर इस तरह से पूछ रहा है कि जैसे वो लाशें नहीं बल्कि कोई बीज हो, कोई सीड हो। उसका पूछने का अंदाज़ कुछ इस तरह का है जैसे मानो स्टेटसन ने कोई पेड़ पौधे लगाए हों। स्पीकर कहता है कि तुमने उन लाशों को बो दिया, क्या उन लाशों से पेड़ पौधे निकलना शुरू हो गए या फिर अचानक से आई ठंड ने कलियों को बर्बाद कर दिया? और हाँ स्टेटसन, तुम अपने कुत्ते को उस गार्डन से दूर रखना दोस्त, क्योंकि कुत्ते इंसान के दोस्त होते हैं। अगर तुम अपने कुत्ते को गार्डन से दूर नहीं रखोगे तो फिर तुम्हारा कुत्ता गार्डन में खुदाई करना शुरू कर देगा अपने पंजों से और तुम्हारे गार्डन को बर्बाद कर देगा। इसलिए तुम अपने डॉग को अलग रखना उस गार्डन से।
और लास्ट की जो लाइन है ये फ्रेंच में लिखी हुई है, जिसका मतलब है you hypocrite reader, my fellow, my brother. दोस्तों, इस सेक्शन में T.S. Eliot ने बताने की कोशिश की है कि हम लोग मॉडर्न ज़माने में किस तरह से ज़िंदगियों को गुजार रहे हैं। हम जी तो रहे हैं लेकिन अंदर से हम मर चुके हैं। हमारे अंदर कोई एक्साइटमेंट नहीं है, कोई फीलिंग नहीं है, हम बस कहने को ज़िंदा हैं। तो ये वाला सेक्शन मैंने कवर कर दिया। वैसे मैंने इसको लाइन बाय लाइन भी एक्सप्लेन कर रखा है, बहुत पहले मैंने वीडियो बनाई थी। आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक ज़रूर करना और कमेंट्स में भी लिख कर बताना। मिलते हैं आपसे अगले सेक्शन में। जय हिंद।